तो क्या अच्छा सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं the mysterious case of Poonam Pandey के बारे में। तो गाइस अभी तक तो आप लोग को पता चल ही गया होगा कि एक्ट्रेस poonam pandey के इंस्टाग्राम अकाउंट के थ्रू एक पोस्ट किया गया था जहां पर यह बताया गया था that she passed away due to cervical cancer. But guys जब से ये वाला news बाहर आया तब से इस केस में बहुत सारे लूप होल्स दिख रहे हैं लोगों को, बहुत ज्यादा मिस्ट्री जनरेट हो गया। एंड ऐसा क्यों, चलिए मैं आप लोग को पूरा स्टोरी बताता हूँ। वेल इनिशियली जब ये वाला news बाहर आया था बहुत सारे उनके फेमस पर्सनैलिटी एंड उनके फ्रेंड्स रिएक्ट किए थे इस पर, जैसे कि मुनावर फारूकी ये ट्वीट किया था, shocking, can't process the news, Poonam was a great human being, sad RIP. बहुत सारे लोग अपना कंडोलेंसेस दिए अपने तरफ से, बट कुछ लोगों के स्टेटमेंट्स में थोड़ा सा डाउट भी दिख रहा था। जैसे कि संभावना सेठ बोली थी, ओ my god I knew her, हम लोग खतरों के खिलाड़ी किए हुए एक साथ, I met her last year and जो भी इवेंट्स वगैरह होता था हम लोग मिलते रहते थे, बट वो अपने ये वाले प्रॉब्लम्स के बारे में कभी भी शेयर नहीं की। It's absolutely unbelievable, I can't digest it. Similarly एक डिजाइनर है जिनका शूट poonam pandey के साथ दो दिन पहले ही हुआ था। जहां डिजाइनर रोहित वर्मा अपने इंस्टाग्राम में एक पोस्ट किए थे जिसके कैप्शन में वो ये एक्सप्लेन किए, shocked beyond words, Poonam shot with me for my new collection just two days back and now I get this most shocking news of her passing away. चलो ये फिर भी ठीक है, इसके बाद उनके बॉडीगार्ड का स्टेटमेंट आया एंड इसको सुनकर लोगों के मन में डाउट्स और भी ज्यादा बढ़ गए। उन्होंने कहा था I don't believe this, मैं कोशिश कर रहा हूं उनकी बहन को रीच आउट करने का जो कि मेरे को रिप्लाई ही नहीं दे रही है। वो हमेशा फिट दिखती थी एंड कोई भी हेल्थ प्रॉब्लम से रिलेटेड कभी भी मेरे से कुछ शेयर नहीं की और ना ही मेरे को कुछ साइंस दिखे that she was ill. अब यहाँ पर जो फैमिली वाला बात उठा है, this is the most important information. Normally जब भी हम लोग को ऐसे अनफॉर्चुनेट news सुनने को मिलते हैं सबसे पहले फैमिली की तरफ से कंफर्मेशन आता है कि हाँ ऐसा हो गया है एंड इनका अंतिम संस्कार ऐसे होगा, यहाँ होगा, ये सब डिटेल्स दिए जाते हैं। बट ये डिटेल्स तो छोड़ो, कोई फैमिली तक रीच आउट तक नहीं कर पा रहा है। लाइक लिटरली जैसे ही उनके इंस्टाग्राम अकाउंट के थ्रू ये वाला पोस्ट आया था, उनके मैनेजमेंट टीम ने पोस्ट किया था, तो ऑफकोर्स बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स रीच आउट किए वो मैनेजमेंट टीम को एंड उनसे वो पूछे कि आपको ये इन्फॉर्मेशन एंड news कहां से मिला जो कि आप पोस्ट कर दियो। तो उन्होंने बोला कि उनकी सिस्टर ने हम लोग को कॉल करके बोला था एंड इसीलिए हम लोग पोस्ट कर दिए। एंड फिर जब उनसे पूछा गया कि ये पोस्ट हो जाने के बाद क्या उनका सिस्टर से फिर से बात हुआ फॉर फर्दर डिटेल्स, तो उन्होंने बोला नो, उनके सिस्टर से फिर बात ही नहीं हुआ। एक क्लोज सोर्स में बताया कि वो पूनम के सिस्टर, उनके दो तीन फैमिली मेंबर्स, मदर सबको रीच आउट करने की कोशिश की है, बट सबका फोन अनरीचेबल आ रहा है, कोई भी फोन नहीं उठा रहा है। इसके बाद लोग एक और क्वेश्चन उठाने लगे कि how is this possible, एक कैंसर पेशेंट इतना इंस्टेंटली कैसे पास अवे हो सकता है, क्योंकि तीन चार दिन पहले ही poonam pandey अपना एक वीडियो शेयर की थी जहां पर she looked absolutely fit and fine. तो इस पर रिएक्ट करते हुए poonam pandey की मैनेजर ने यह स्टेटमेंट दिया था कि उनका कैंसर डिटेक्ट हुआ था कुछ टाइम पहले and it was in the latter stages. But then again लोग बोलने लगे कि चलो ठीक है, हम लोग मान लेते हैं ऐसा हुआ होगा, बट स्टिल उनके ये डेथ के ऊपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए क्योंकि पास्ट में उनका एक ट्रबल्ड रिलेशनशिप रहा है विद हर हस्बैंड, तो police should get involved in this matter and investigation होना चाहिए। एंड they are hoping कि भाई ये Publicity Stunt ना हो क्योंकि this will be too much यार, अपने मौत को लेकर कौन इतना बड़ा Publicity Stunt कर सकता है। कुछ लोग पॉइंट आउट करके बताया कि कल है वर्ल्ड कैंसर डे फोर्थ फरवरी को, तो हो सकता है उसके अवेयरनेस के लिए ये वाला सिचुएशन क्रिएट किया गया हो। And finally if all these things weren't Poonam Pandey का जो लास्ट इंटरव्यू हुआ था, एक क्लिप वहां से बहुत ज्यादा वायरल जा रहा है, जहां पर वो बोली थी कि वो एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज देने वाली है सभी लोगों को। आप खुद देख लीजिए।
के सामने एक इतना बड़ा news आने वाला है जो मतलब मुझे बहुत अच्छा लगता है लोगों को सरप्राइज करना, और जब वो समझते हैं, सोचते हैं कि ये सुधर रही है, तब मुझे सरप्राइज करना और अच्छा लगता है। तो, अ, एक बहुत ही बड़ा news आपके सामने बहुत जल्दी आने वाला है।
एंड ऑफ कोर्स ये सारे चीजों को देखकर लोगों के मन में बहुत ज्यादा सवाल उठ रहे हैं एंड लोग कुछ ऐसे ट्वीट्स कर रहे हैं, जैसे कि सिंगर राहुल वैद्य भी कहे, am I the only one who thinks Poonam Pandey is not dead? बहुत ही मिस्टीरियस सिचुएशन है यार ये, एंड लोगों को सवालों का जवाब चाहिए। एंड गेस what guys, लोगों का शक बिल्कुल सही था। एज it turned out कि poonam pandey जस्ट अपने इंस्टाग्राम में एक वीडियो पोस्ट करके बोली कि she is alive and वो ये सब की थी to spread awareness about cervical cancer. And of course this was probably the worst publicity stunt ever. तो लोग इस चीज को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं हुए एंड उनके कमेंट सेक्शन में उनको बहुत ज्यादा हेट मिल रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो। इनफैक्ट ashish chanchlani भी ये ट्वीट किए, easily the worst social media publicity stunt ever, absolutely distasteful and insensitive. इन जैसों की वजह से जिनके साथ कुछ एक्चुअल में भी होगा उन पे भी लोग अब विश्वास नहीं करेंगे। एंड या इसके बाद poonam pandey के इंस्टाग्राम में एक और वीडियो आया था जहां पर वो सॉरी बोली सब लोगों को कि वो इतना extreme step Lee to promote this awareness campaign. So yeah guys, इस सिचुएशन में अब आपका क्या ओपिनियन है मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं rawknee के बारे में। तो rawknee का शादी हो गया है। जी हाँ, कल वो अपने इंस्टाग्राम में ये पोस्ट करके अनाउंस कर दिए, my best friend, my everything, my partner in crime, my forever. And of course बहुत सारे YouTubers लाइक ट्रिगर्ड इंसान, Saurabh Joshi, total gaming, Thugesh and many others उनको कांग्रेचुलेशंस विश किए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं सिद्धार्थ आनंद के बारे में। तो फाइटर के डायरेक्टर के ये स्टेटमेंट को सुनकर लोग उनको बहुत ज्यादा ट्रोल कर रहे हैं। जी हाँ गाइस, आप लोग को पता ही होगा कि फाइटर उतना ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है बॉक्स ऑफिस में। तो इसी से रिलेटेड जब उनसे डिस्कशन किया जा रहा था कि उनको क्यों लगता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो उन्होंने अपनी तरफ से ओपिनियन दिया कि 90% ऑफ द इंडियंस जो है वो प्लेन में कभी फ्लाई नहीं किए और ना ही वो एयरपोर्ट गए, तो हम लोग कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उनको कैसे पता चलेगा कि एयर में क्या चल रहा है। प्रोबेबली उन लोग को समझ ही नहीं आ रहा है कि उनको कितना एक्सेलरेशन फील करना चाहिए इन प्लेन्स एक्शन। बस इसके बाद बहुत सारे मीम्स बनने लगे उनके ऊपर, ऐसे कुछ ट्वीट्स वायरल जाने लगे। Pathaan was hit because 90% of Indians are RAW agents. Koi Mil Gaya was a hit because 90% Indians have a alien friend Jadoo. Oppenheimer worked because 90% of Indians are into nuclear physics. Ek Tha Tiger worked because 90% of Indians are RAW agents. Jurassic Park worked because 90% Indians keep dinosaurs as pets. And Avatar worked because 90% of Indians live under water after painting themselves blue. And yeah ये टर्म इतना ज्यादा यूज किया गया कि ये ट्रेंड भी करने लगा था ट्विटर में। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले Vicky Jain वर्सेस मुनावर फारूकी के बारे में। तो विकी जैन मुनावर फारूकी के बिग बॉस विन से बिल्कुल भी खुश नहीं है। जी हाँ, एक रीसेंट इंटरव्यू में उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि बिग बॉस शो किसी के टैलेंट के बारे में नहीं है, it's about personality. And उनके हिसाब से मुनावर के अलावा और।
और भी डिजर्विंग कंटेस्टेंट्स थे जो कि ये जीतना डिजर्व करते थे, बट मुनावर इसको जीते because of his crazy fan following. And इतना ही नहीं, उनके हिसाब से मुनावर का ये जीत will have a bad effect considering his controversial romantic relationship. ऐसा इसलिए क्योंकि लोग लुक अप करते हैं अपने हीरोज को एंड they feel जो भी उनके हीरोज कर रहे हैं is right and inspiring. मैंने ये चीज गेम में भी अपोज किया था, मैंने उनको डायरेक्टली बोला था कि भाई तुम बहुत ही टैलेंटेड इंसान हो, बट आपका एक्शंस दिखाता है कि what kind of a human being you are. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं lakshay chaudhary के बारे में। तो lakshay chaudhary के चैनल के साथ एक काफी बड़ा इशू हो गया, जहां गाइस वो ट्विटर में शेयर करके बताया कि उनका जो शॉर्ट्स चैनल है उसको डिलीट कर दिया गया फॉर इम्पर्सनेशन। मतलब कि भाई वो खुद को इम्पर्सनेट कैसे कर सकते हैं, वो तो खुद lakshay chaudhary है। तो इसके नीचे टीम यूट्यूब की तरफ से एक रिस्पॉन्स आया कि प्लीज अपना चैनल यूआरएल शेयर करो, उन्होंने शेयर कर दिया एंड आगे अभी चल रहा है बातचीत। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले vijay thalapathy के बारे में। तो एक्टर vijay thalapathy मूवीज को क्विट करने वाले हैं। जी हाँ guys, I am not kidding, कल उनसे रिलेटेड ये बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट आया कि वो अपना पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च कर रहे हैं and he will fight election. Yes, उनके पार्टी का नाम होने वाला है तमिलागा वेत्री कजागम एंड वो 2026 असेंबली इलेक्शंस में खड़े होने वाले हैं। एंड इसी के साथ साथ उन्होंने यही अनाउंसमेंट में बोल दिया कि पॉलिटिक्स उनके लिए हॉबी नहीं रहेगा, it will be a full career for him. And इसलिए अपना पूरा फोकस देने के लिए वो मूवीज इंडस्ट्री को छोड़ देंगे एंड पॉलिटिक्स में फुल्ली फोकस्ड रहेंगे। उनके दो मूवी कमिटमेंट्स बाकी अभी, एक GOAT greatest of all time और दूसरा एक अनटाइटल्ड मूवी है। जैसे वो ये दो मूवीज कर लेंगे he will leave movies. अब ये वाला news सुन के vijay के फैंस बहुत ज्यादा शॉक हो गए। बट एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं thugesh के बारे में। तो thugesh अपने नेक्स्ट बड़े प्रोजेक्ट से रिलेटेड एक अपडेट दिए, आप खुद सुन लीजिए वो क्या बोले।
I know consistency थोड़ी सी कम हो गई है मेन चैनल पे, थोड़ी सी थोड़ी सी कम हुई है। हफ्ते के एक वीडियो आ रहे हैं और शायद थोड़े टाइम तक हफ्ते के एक वीडियो आएंगे because LC के ऊपर बहुत भारी काम चल रहा है, बहुत भारी कंस्ट्रक्शन चल रहा है उस पर एंड उसके टीजर रेडी हो चुके हैं। पहले बहुत सारी चीज़ें होना ज़रूरी है, फिर मैं आपके साथ सब कुछ शेयर करूंगा। It's something great यार, बहुत मज़ा आएगा आपको, इतना बोलूँगा thugesh शो के लेवल का है।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं ashish chanchlani के बारे में। तो ashish chanchlani इंस्टाग्राम में बहुत ही फनी स्टोरी शेयर किए। बेसिकली एक फैन उनके साथ फोटो क्लिक किए थे एंड जब वो शेयर किए इस फोटो को तब वो ashish chanchlani के आईज को ब्लर कर दिए। तो इस पर वो रिएक्ट करते हुए बोले, okay thanks for the upload but why my eyes are blurred out like I am a victim in some Netflix documentary. इसके बाद उनके एक और फैन यही सेम चीज करके फोटो पोस्ट कर दिए, जिस पर ashish chanchlani कहे भाई यार। And not only this, triggered इंसान ashish chanchlani का एकदम प्रो पेंटिंग बनाए। जी हाँ, आप ये प्रो पेंटिंग देख सकते हो, उन्होंने क्रिएट किया अपने हाथों से, जिस पर रिएक्ट करते हुए ashish chanchlani कुछ लाफिंग इमोजीज डाले। एनीवेज तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले सलमान खान एंड संदीप रेड्डी वांगा के बारे में। तो after Kabir Singh and Animal क्या संदीप रेड्डी वांगा सलमान खान के साथ एक मूवी बना सकते हैं? वेल गाइस, कल इससे रिलेटेड कुछ बड़े रिपोर्ट्स आने लगे कि अपेरेंटली संदीप रेड्डी वांगा सलमान खान को अप्रोच किए हैं for a dark action thriller movie. भाई साहब अगर ये मूवी बना तो it will be insane. But यार टॉकिंग अबाउट संदीप रेड्डी वांगा, तो वो आमिर खान के एक्स वाइफ को एक सैवेज रिप्लाई दिए। यहाँ बेसिकली what happened is कि आमिर खान की एक्स वाइफ एक टाइम पे कबीर सिंह मूवी के अगेंस्ट स्टेटमेंट दी थी कि बहुत ही मिसोजिनिस्टिक है। तो इस पर रिएक्ट करते हुए संदीप रेड्डी वांगा कहे कि सुबह मेरे को किसी ने एक आर्टिकल दिखाया था एंड वहां पर एक सुपरस्टार की सेकंड एक्स वाइफ ये बोल रही थी कि बाहुबली 2 और कबीर सिंह जैसे मूवीज मिसोजिनी एंड स्टॉकिंग को प्रमोट करते हैं। मेरे को लगता है कि उनको डिफरेंस ही नहीं पता है बिटवीन स्टॉकिंग एंड अप्रोचिंग। अब लोग ये सब चीजों को जब रीड करते हैं out of context they tend to agree and इससे गलत नैरेटिव सेट हो जाता है। और आगे वो बोलते हैं मैं कहना चाहूंगा उस औरत को कि जाके आमिर खान से पूछो खंबे जैसी खड़ी है, लड़की है या फूल जड़ी है, वो क्या था, then come back to me. That is मतलब if you remember Dil almost rape attempt तक लेके जाके उसको एहसास जताता है कि इसने गलत किया और उसको प्यार हो जाता है। ये सब क्या है? तो उन्होंने भाई उल्टा क्वेश्चन ही पूछ लिया उनसे। बट एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले manisha rani के बारे में। तो manisha rani जैसे ही 11 मिलियन फॉलोअर्स हिट की, वो एक बहुत ही स्पेशल चीज की। जी हाँ, वो अपने इंस्टाग्राम में ये वाला वीडियो शेयर की एंड वो अपने कैप्शन में बताई कि 11 मिलियन फॉलोअर्स हिट करने पे वो 11 गर्ल्स के एजुकेशन को स्पॉन्सर करने वाली है। Now this is an absolutely brilliant thing and लोग उनको बहुत ज्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं। बट यार चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं अयोध्या राम मंदिर के बारे में। तो अयोध्या राम मंदिर से रिलेटेड कुछ बड़े अपडेट्स आए हैं। जहां काफी दिन हो गए अयोध्या राम मंदिर के इनॉग्रेशन को हुए एंड बहुत सारे डिवोटीज वहां पर जा रहे हैं। इतने ज्यादा लोग जा रहे हैं कि 11 दिन के अंदर अपेरेंटली 25 लाख डिवोटीज वहां पर गए एंड अप्रोक्सीमेटली 11 करोड़ के डोनेशंस ऑलरेडी कलेक्ट हो चुके हैं। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं एनहांस्ड गेम्स के बारे में। तो भाई ये ओलंपिक्स का कॉम्पिटिटर एनहांस्ड गेम्स क्या है? This is going viral. Well guys ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। बेसिकली एक बिलियनर है पीटर थील, वो ये कंपटीशन को फंड कर रहे हैं and it will be a rival to the Olympics, जो कि एथलीट्स को अलाउ करेंगे to use performance enhancing drugs. या guys I am not kidding, बहुत सारे कैपिटलिस्ट इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं एंड वो लोग बोल रहे हैं it's a tournament that embraces the advancements in medical science and वो इसलिए एथलीट्स को अलाउ कर रहे हैं कि हेल्थ चेक्स के साथ वो परफॉर्मेंस एनहांसिंग ड्रग्स को यूज कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे गेम्स होंगे like track and field, swimming, gymnastics and इसका inaugural edition is expected to be in 2025। अब एनहांस्ड गेम्स के बारे में तो मैंने आप लोगों को बता दिया, बट चलिए अब मैं आप लोगों को स्क्विड गेम सीजन 2 के बारे में भी बता देता हूं। आप लोगों को याद ही होगा कि 2021 में ये वाला सीरीज रिलीज हुआ था and everyone was talking about it. तो फाइनली नेटफ्लिक्स ने अनाउंस करके बता दिया है कि इस साल स्क्विड गेम सीजन 2 आ जाएगा एंड उसका वो फर्स्ट लुक भी रिलीज किया है। मेन कैरेक्टर को आप देख सकते हो वो कैसे दिखेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक 1.5 लाख के नींबू के बारे में। जी हाँ guys, I am not kidding, एक 285 ईयर ओल्ड नींबू ढूंढा गया था एंड उसको सेल किया गया एक ऑक्शन में फॉर 1.5 लाख रुपीस। एंड अगर हम लोग ऑक्शंस के बारे में बात कर ही रहे हैं तो मेसी का एक 23 थ्री ईयर ओल्ड पुराना नैपकिन था जहां पर वो साइन करके बोले थे कि वो बार्सिलोना को ही ज्वाइन करेंगे। That will be sold for over three crore rupees. तो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all film flix ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, then Farhana HD art ने भी कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के subscribers, and finally MJ reels Marathi vlogger को मिल चुका उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. So या तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले MrBeast के बारे में। तो MrBeast को एक हेल्थ इशू था एंड उनको पता ही नहीं चला यार कि उनको ये इशू था। जहां गाइस उन्होंने कल ये ट्वीट करके बताया कि उनको नॉर्मल लगता था कि दूर का चीज सुपर ब्लरी होता है, बट जब वो अपना आंख चेक करवाए तब उनको पता चला कि उनको बैड स्टिग्मेटिज्म है। अब इसके बाद जैसे वो कॉन्टैक्ट्स पहनना स्टार्ट किए उनका आईसाइट थ्री टाइम्स बेटर हो गया। लाइक लिटरली कुछ टाइम पहले वो अपने चैनल में ये वाला वीडियो बनाए थे तो उसको रेफर करते हुए बोले I should have helped myself in this video. But चलिए फाइनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले speed के बारे में। तो speed जब गए थे मेसी वर्सेस रोनाल्डो के क्लब के मैच को देखने के लिए, वहां पर उन्होंने एक बच्चे को बहुत ज्यादा डरा दिया था। जहां गाइस आप लोगों को पता होगा कि speed रोनाल्डो के क्लब अल नासर को सपोर्ट करते हैं एंड अल नासर का कॉम्पिटिटर है अल हिलाल। तो हुआ क्या कि जब वो ये मैच को देखने गए थे तब एक किड फैन उनको अप्रोच करके बोले कि मैं अल हिलाल सपोर्टर हूं। उसके बाद क्या हुआ आप खुद देख लो।
Who you support?
Don't tell but I support um, Hilal. What the?
El Nasser better.
No, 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 I support Ronaldo, but I like um, Hilal.
And also क्या speed सबसे अनलकी इंसान है, क्योंकि भाई वो यूएसए से सऊदी अरेबिया गए जस्ट ये मैच को देखने ताकि वो मेसी वर्सेस रोनाल्डो को देख पाए। बट गेस व्हाट गाइस, ये मैच को रोनाल्डो तो खेले ही नहीं एंड मेसी शायद 83rd या 84th मिनट में घुसे थे ये मैच को खेलने के लिए। मतलब कि उनको मेसी वर्सेस रोनाल्डो मैच देखने को ही नहीं मिला यार, वो इतना दूर ट्रेवल करके गए। बट एनीवेज चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो या ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.